भाववान के आदेश अनुसाव देवराज इंद्र ने समुद्र मन्थन से अमृत निकलने की बाद दैत्य राज बली को बताई देश राज बली ने देवराज इंद्र से अमृत के लिए समझोता कर लिया और समुद्र मन्थन के लिए तैयार हो गई मंदराचन परवत को मतनी बनाकर तथा वासुकी नाग को नेती बनाया गया स्वयम भगवान श्री विष्णु कच्छ पवतार लेकर मंदराचल परवत को अपने पीट पर रखकर उसका आधार बन गए वासुकी नाग को समुद्र मन्थन के दोरान कस्ट ना मिले इसे लिए उसे गहरी निंद्रा का वरदान दे दिया समुद्र मन्थन आरंभ हुआ और भगवान का चपके एक लाख योजन चौड़ी पीट पर मंदराचल परवत गूमने लगा अमुद्र की अभिलाशा में देव और देटियों ने मिलकर समुद्र मन्थन का कार्य शुरू तो कर दिया किन्तु अमुद्र के स्थान पर समुद्र मन्थन से सबसे पहले काल गूट हला हल विश निकला जिसकी ज्वाला बहुत ही तिब रहे इस हला हल विश की ज्वाला से सभी देवता तथा दैत्य जलने लगे और उनकी कानते फीकी पड़ने लगे इस कारण सभी विश्णु भगवान से प्राधना कर रहे हैं कि वे इस भायानक विश का कोई उपाई करें समद्र मन्थन से निकला हुआ काल कूट विश इतना भायानक है कि यदि उसकी एक बूंद भी धर्दी पर गिर जाती है तो संपुन धर्दी का विनाश हो जाएगा काल कूट अर्थात काल को नश्ट कर दे जो महाभूत तत्व वायू अगनी पृत्वी जल आकाश और मूल जितना भी यहां द्रश्यमान है और जो अद्रश्य है सब काल ही पर तो टिका है और सबसे कठीन दर्शन काल ही का है काल को मूल स्थिती से तक्षन नश्ट कर देने वाला महाभयंकर विश जो वायू में विस्तृत होने पर जल थल और नब के सभी प्राणियों को मार देता ऐसे विश को काल के परे तक धारण कर सके ऐसा कौन हो सकता है भगवान विश में इस समय कुर्मा उतार के रूप में है उन्होंने मंदार गिरी परवत को अपनी पीठ पर धारण किया है इस कारण उन्होंने देवताओं को कहा कि इस काल कुट विश को यदे कोई धारण कर सकता है तो वो है केवल महाकाल महाकाल केवल शिव में ही इस काल कुट विश को धारण करने की एक शमता है और किसी में नहीं अनादी शिव के जेश्ट स्वरूप महादेव शंकर के अतरिक कोई दूसरा नहीं था जो संकट के इस समय में शुष्टी के सहाईता करें अपने दोनों हाथों को जोड़े नत्मस्तक होकर सभी दैव और दैत्या शिव की प्रार्धना करने लगे हे शिव हे महाकाल काल के भी काल हमारी रक्षा करें हम आपके शरण में हैं हमारी और इस तुष्टी की रक्षा करें आप ही हमारे तारणहार हो आपकी शक्ति और समर्ध्य की कोई तुलना नहीं है हम सब आपकी शरण में हैं हे महाकाल इस काल कुट विश्ट के प्रकोप से शुष्टी की रक्षा करें ही शिव आप काल से परे हो आप कालों के काल महाकाल हो आप हमारे रक्षा करें महादेव शिव का अर्थ कल्यान होता है देवताओं की और दैत्यों की प्रार्थना सुनकर शुष्टी के कल्यान के लिए इस काल कुट विश्ट को पीने के लिए शिव तयार हो गए हैं शिव अनादी तथा शुष्टी की प्रक्रिया के आदिस्त्रोत्र है वे हमेशा लई एवं प्रलई दोनों को अपने आधिन किये हुए हैं शुष्टी के विनाश का समय अभी नहीं आया है इसलिए ऐसी विश्व परिस्तिती में भगवान शिव ने विश्पान करने का निर्णे किया जैसे ही शिव पधारे समुत्र मन्थन के स्थान पर समक्र शुष्टी देव और दहित्य नत्मस्तक हो गए महाकाल आज शुष्टी को एक नया जीवन देने आये है जिस प्रकार ब्रह्मांड का ना कोई अंत है ना कोई छोर और ना ही कोई शुरुवाद उसी प्रकार शिव अनादी है संपुर्ण ब्रह्मांड शिव के भीतर समाया हुआ है जब कुछ नहीं था तब भी शिव थे जब कुछ नहोगा तब भी शिव ही होंगे इसी लिए शिव को महाकाल कहा चाता है महाकाल अर्थात समय महाकाल संपुर्ण स्रुष्टी का पोशन करते है इसी स्वरूत द्वारा महाकाल ने अपने ओज एवं उष्णता की शक्ति से सभी ग्रहों को एकत्रित कर रखा है महाकाल का यह स्वरू अत्यंत ही कल्यान कारी है पुर्ण स्रुष्टी का आधार महाकाल पर ही तो टिका हुआ है दिव्यरू प्रकर्टीच की आगा विशाल छाती वैराख्य की चरम सीमा को छूता शिव का अचूता स्वरू महाकाल शिव की सामने सभी पामर है शिव ने अपने एक हाथ से जैसे हथेली में अंजली भरते है वैसे सहच काल कूट विश को पान करना शुरू किया महादेव भगवान शिव ने इस विश को अपने कंथ में इस प्रकार धारण किया कि इस विश की एक बूंद भी उनकी शरीर में नहीं गई महादेव भगवान शिव ने काल कूट विश कंथ कुट में स्तम्वित कर उस विश को रभाव हिंकर धारण कर लिया कशोद शाओं से निल कंथ महादेव की जय हो की द्वनी बूंजने लगे हैं नील कंथ महादेव की जय हो नील कंथ महादेव की जय हो शिव शंभू की जय हो नील कंथ महादेव की जय हो महादेव कालो की काल महा काल शिव शंभू की जय हो महा काल की जय हो महा कानी की चैहो कानी की चैहो